Hello everyone, key for learning science में आपका स्वागत है। और इस वीडियो में जो हम क्वेश्चन देख रहे हैं वो है class ninth work and energy chapter से रिलेटेड एक numerical प्रॉब्लम जो इस तरह से, how is the power related to the speed at which the body can be lifted, how many kilograms will a man working with with the power of hundred watt be able to lift at constant speed of one metre per second vertically. तो यहाँ दो क्वेश्चन है। पहला तो ये है how is power related to speed at which the body can be lifted. ये कह रहे हैं कि अगर बॉडी को लिफ्ट किया जाता है, ऊपर की ओर उठाया जाता है, तो बताइए पावर और स्पीड में क्या रिलेशन आएगा। ठीक, पहला तो ये है। दूसरा, how many kilograms will a man working, कि एक व्यक्ति जो है वो कितने, आ, कितने किलोग्राम का कोई मास है या कोई ऑब्जेक्ट है जिसके साथ वो वर्क कर रहा है उसे ऊपर उठाने में, और तब जबकि वो उस पर हंड्रेड what का पावर लगा रहा है, है ना। मान लो ये है ऑब्जेक्ट, तो इसका मास कुछ ना कुछ तो होगा, तो मास हमें नहीं पता, हमने मान लिया कि एम है। अब इसको वो ऊपर की ओर उठा रहा है और ऊपर उठाने में पावर कितना लगा रहा है, हंड्रेड what का। ठीक, तो मास कितना है एक तो हमें ये पता करना है, और हमें पता है जब ऊपर की ओर उठाया जाता है तो एक चीज़ ज़रूर होती है जी, जी स्मॉल जी जो होता है। ओके, इस क्वेश्चन में दिया हुआ है, मैंने यहाँ लिखा नहीं है, यह है जी जो है वहाँ रखना है टेन मीटर पर सेकेंड स्क्वायर। ठीक है, तो जी की वैल्यू हमको यहाँ दी होगी या नहीं दी होगी तो नाइन पॉइंट एट रख देंगे। जी की वैल्यू यहाँ दे रखी है ten metre per second square. ठीक है, तो कोई व्यक्ति ऊपर की ओर ऑब्जेक्ट को उठा रहा है, अब वो ये कोई ना कोई ऑब्जेक्ट है, ठीक है, मास इसका क्या है ये हमें पता करना है, जबकि पावर कितना लगाया उसने उठाने के लिए हंड्रेड what का, और जी की वैल्यू हमें दे रखी है ten metre per second square. तो अब देखिए क्या करेंगे सॉल्यूशन में, सबसे पहले तो पावर का फॉर्मूला क्या होता है, पी होता है वर्क डन अपॉन टाइम। ठीक, अब देखिए वर्क, यहाँ जो वर्क है वो किस रूप में हुआ है, पोटेंशियल energy के रूप में, क्योंकि ऊपर की ओर उठाया गया है, और पोटेंशियल energy क्या होती है, एम जी एच। तो जहाँ वर्क है वहाँ हम क्या रख देंगे, एम जी एच रख देंगे, तो पावर का फॉर्मूला बन जाएगा, वर्क को हटा करके हमने रख दिया M into G into H upon, और नीचे चल रहा है टी। अच्छा, इसमें एक चीज़ और दी है कि ये वर्टिकली ऊपर की ओर किस स्पीड से उठा रहा था, यहाँ स्पीड भी दे रखी है जो मैंने यहाँ नहीं बताया। तो जब ये पत्थर को उठा रहा है यानी ऑब्जेक्ट को उठा रहा है, तो उस ऑब्जेक्ट को उठाने की भी स्पीड है, तो वो स्पीड कितनी दे रखी है, वन मीटर पर सेकेंड, ठीक है, ये दे रखी है वर्टिकली ऊपर उठा रहा है वन मीटर पर सेकेंड से, तो ये भी हमको दे रखा है, ठीक। अब देखिए अगर हम इसे देखें तो हम इसे लिख सकते हैं P बराबर m इंटू जी और into h upon h upon T को अगर हम अलग कर लें तो h ये किसको बता रहा है, किसी डिस्टेंस को बता रहा है, ऊपर की ओर जा रहा है, कोई ना कोई तो डिस्टेंस है, तो ये हो गया डिस्टेंस, ठीक। टी किसको बता रहा है, टाइम को, इसका मतलब d upon T, d upon T क्या होता है, स्पीड होता है, distance upon time, speed is equal to distance upon time, है ना। ये फॉर्मूला हम बहुत पहले से पढ़ते आ रहे हैं। तो स्पीड होती है, speed is equal to distance upon time. तो हमको जो स्पीड दे रखी है वो तो दे रखी है कितनी, one metre per second, one metre per second. तो जहां आपका एच अपॉन टी है यही डिस्टेंस अपॉन टाइम को शो कर रहा है, इसकी जगह हम क्या रख देंगे, जो हमारी स्पीड है, है ना, ये हमारी जो भी स्पीड होगी। तो ये बन जाएगा कुछ P बराबर, अब मास, मास तो हमको पता नहीं है तो हमें निकालना है, power हमको दे रखा है, इसको हम डायरेक्ट लिख देते हैं कि ये हमको कितना दे रखा है सौ, तो ये हो गया सौ M mass of the object ये निकालना है। जी की वैल्यू हमको कितनी दे रखी है, G ten metre per second square, तो ये रख देते हैं टेन इंटू और एच अपॉन टी ही क्या हमने बताई कि ये स्पीड होती है, तो जहाँ एच अपॉन टी लिखा है वहाँ हम जो स्पीड है वो लिख देंगे। स्पीड कितनी दे रखी है इस क्वेश्चन में, speed is one metre per second, ये हमने यहाँ लिख दिया था वन मीटर पर सेकेंड, तो इसकी जगह हम लिख देंगे वन। और अब देखिए ये हो गया हंड्रेड बराबर, ये हो गया ten into one ten M, ten को नीचे कर दीजिए तो हंड्रेड अपॉन टेन बराबर एम, इससे ये कट गया, मतलब एम की वैल्यू आ गई हमारी टेन। और क्योंकि एम ये है मास, मास किस में नापा जाता है, केजी में।